असलाम अलेकुम ये मेवलीन का हमारे पास इंस्टेंट एज रिवाइन एरेजर है जो डार्क सर्कल्स के लिए है लेकिन मैं तो इसको कंसीलर के बजाए में इसी में डाल के और इस्तफाल करके अभी इसको रीफिल करना है तो वह मैं आपको बताती हूं किसे करना है यह इसकी के आपके इसको चींड़ सालें प्रशे दालेना है भी इसको बहले हैं पहले से बाहर निकाले से इसको आदब है यहां पर हमने जो भी फॉन्डेशन बिल्कुल थोड़ी सी अमने डाल लात ने डाल दीग माशव्यान बहुत जादा नहीं डालने जाल दी तो यह गर जो है वो यह आपको वापस लगाना बहुत मुश्किल हो जाएगा ठीक है ना अब यहां पे हम थोड़ी सी फाउंडेशन इसमें डाल लेते हैं अब यहांने जो फाउंडेशन डाली हो बिल्कुल थोड़ी सी है वापस मैं इस ब्रश को इसको यहां पर मुश्किल होगी और फिर इसको हमने यहां पर इस जगा पर इठाना है सेट करना यह यहां पर हो गया हमारा फाउंडेशन की मिदार अगर आपने जादा रखती तो इसको वापस प्रेस करना बहुत मुश्किल हो जाएगा अब यहां पर अब स्पॉंज लगाने के से पहले अब हम इसमें स्पॉंज को इस तरह से क्योंकि यहां से इस तरह से बाहर निकलना है तो हम इस तरह से यह कर इसको डालेंगे और किसी चीज के साथ इसको हलके से प्रेस करके हलके हलके हमने प्रेस करना है यह थोड़ा से ट्रिक्की है या तो यहां पर आपके जैसे प्रेस करेंगे तो यहां पर आ जाए तो आपस को ऐसे हाथ से पुल कर लें यह बाहर आगे जितना हमें चाहिए था करें हम वापस को स्कैप को यहां पर फिक्स कर दें यह होगा यह कब लगा अब जब आपको यह उसकर नहीं होगा तो यह थो थोड़ी देर आप इसको करेंगे ताकि यह स्पॉंज के उपर उसका फांडेशन उस तक पहुंच जाए और फिर उसको यूज़ करेंगे अभी थोड़ी दिर मैं इसको करते हूं ताकि यह यूज़ करने के काबिल हो जाए थोड़ी सी मैनत के बाद अब यह देखिए इसकाबिल हो गया है फिर जब यह खत्म हो तो आप फिर इसको रिफिल कर देंगे अब कर देंगे तैंक यूज़ आप